तो एलो दोस्तो तो बैक अनद वीडियो के साथ दोस्तो तो आज के वीडियो का जो हमारा टॉपिक है वो है टॉप पाइ ग्रास्टेफ पोकीमोन ओफ एश के चम्त दोस्तो तो वीडियो शुरू करने से पहले एक चीज बता दू कि पोके वीला जी को मैं ये थमनेल बना के दोस्तो फिला जीने में ये थमनेल बना के दो दोस्तो और वीडियो शुरू करने से पहले बता दो चानल को सब्सक्राइब करो बाजवाले घंते को बता ताकि हमारे लेटेस्ट थेहरी वीडियो तुम सब लोग पास पहले पोशेर तो चाहिए इंट्रो लगाते और वीड कि अब लो दोस्तो नमबर फाइव से शुरुआत करते हैं दूस्तो नमबर five पोशेशन बनाता है वह थो सनाइवी दोस्तो एश का स्णाइवी अब तक का सबसे वर्ष्ट ग्रास टैप भी माना जाता है प्यूंकि सनाइवी पस एक ग्राटैक्स और नॉर्मल टाइप अट जगे बनाता है वह है वीवाइल दोस्तों वीवाइल इसलिए फोर्ट पोजिशन पर जगे बनाता है क्योंकि वह फुली वर्ड ग्रास टाइप पोकीमोन है एश का और इसे उसमें हो एंडरीशन में पकड़ाता उससे बेसिक पॉम पे दोस्तों इसमें उसकी बहुत सारी मद वर्ड पर फ्रिकी पोजिशन पर जो जगे बनाता है वह पोकीमोन है एश का बॉल्बसौर मीज कर देगा ऐसा बॉल्बसौर को अपर बुंषओर को ने वाला था तो बलबसौर चो को बता रहा ता है एश मेरा एश ट्रेंणर वापस हार रहा इसलिए दोस्तो बल्बसौर हमारे लिष्ट में नंबर 3 के पोजिशन ओल्ड करता है दोस्तो बल्बसौर के पस बहुत ही ताखत और हमले बस एक ही चीज़ है कि बल्बसौर कभी इवॉल्ड नहीं हुआ उसी का ही दुफ मुझे है कि Bulbasaur एवॉल नहीं हो पाया दोस्तो अगर Bulbasaur आईवी सौर में इवॉल हो जाता बेनो सौर में नहीं बलके आईवी सौर में भी हो जाता ना तब भी वो बहुत स्ट्रॉंग Pokemon बन जाता दोस्तो इसलिए Bulbasaur हमारे लिस्ट में नमबर थर्ड की पोजिशन होल्ड करता है दोस्तों पर बल्बस और फिर से बता दो एक ही बात का दो कि वह इवाल नहीं होता है दोस्तों तो अभी चलते हैं हमारी दिश्ट में नमबर सेकेंड पोजिशन पे जो पोजिशन अपनी जगय बनाता था है वहें टॉल दॉस्तों टॉल टेरा एक शूनो रिजन का स्टार्टर वकिमोन है वहें टॉब दोस्तों आश ने टर्ट विक में पकड़ा था और फिर उसे टॉर्टेरा में इवाल करती है तो टॉर्टेरा के पास भी बहुत ही अच्छे हमले और से शिनोरेजन में भी उसका बहुत ही अच्छा इसाथ दिया है उसके अमले जैसे की लैंड्स्लाइड लैंड क्रॉल और फ वू है हमारा स्केपटाइल दोस्तों स्केपटाइल चापस सबसे पहला måste फुली वॉल्ड ग्रास टाइप पोकेमोन बना 10 और दोस्तों स्केपटाइल ग्रोल से इसलिए उभाल हो गया था कि उसे मेगग नियम और ट्रॉपियस को बचाना था एक एपिसोड में दोस्तो और होएन लीजिन में स्केप्टाल तो पूरी तरह से इवॉल हो चुका था दोस्तो तो स्केप्टाल एक बहुत थी अच्छा तगड़ा स्ट्रॉंगेश्ट पोकेवन है एश का होन रिजन का पर उसके पास भी बहुत सारे अटैक्स है जैसे लीफ स्टॉर्म लीफ ब्लेड सोलर बीम और वगेरा अटैक्स दोस्तो तो यही थी हमारी आज की यह पूरी लिष्ट दोस्तो तो अगर तुम लोग को यह लिष्ट और सीरीज पसंद आ रहे हैं तो प्लीज एक लाइक बटन को ठोकना मत बूलना और दोस्तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत बूलना जो है पोकेवेक्स हिंदी दोस्तों हम लोग रोज डेली वीडियोज अपलोड करते पोकेमान ठीज के पोकेमान ठीज टोफ फाइज औ और कुछ मैं कभी कबार एपिसोड भी रिलीस कर देता हूँ चैनल पे दोस्तों तो हमें सब्सक्राइब करना मत भूलना और नोटिफिकेशन बेल दमाना तो अभी दोस्तों वेक्स को कुछ तो बोलना है तो वह भी बोल देगा तो दोस्तों वेक्स पता नहीं अभी कहां चल गया मैं उसे कब से धूंड रहा तो अभी चलो मैं जाता हूँ चैनल पे सब्सक्राइब करना फिर से बोल रहा हूँ सब्सक्राइब करना भूल में कोलाबरेशन भी वीडियो बनाता हूँ तो लेटेश रिसेंट वीडियो देख लेना चैनल पे जाके सच किजिए और दोस सब नेटिस्ट वीडियो की टेयर न्यूज पहुचा देता है दो दोस्तों आज का वीडियो यही खतम करता आचा करता तो तुम्हें वीडियो पसंद आगा और टाटा बाइबाइब